दोस्तों, अगर आप भी भारतीय महिला टीम और पाकिस्तान महिला टीम के बीच में वर्ल्ड कप का पहला मुकाबला देखने के लिए उत्साहित हो तो आप अभी इस वीडियो को जरूर लाइक कीजिएगा। जी हाँ दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम जानेंगे कि जो भारतीय महिला टीम और पाकिस्तान महिला टीम के बीच में रोमांचक आईसीसी वुमेन्स विश्व कप 2022 का पहला मुकाबला जो खेला जाएगा उसी के बारे में कि आखिरकार ये मुकाबला आप सभी को कब, कहां और कैसे लाइव दिखाया जाएगा और कौन सी भारतीय टीम होगी इस मैच में, तो पूरी डिटेल जानकारी आपको बताएंगे, तो बने रहिएगा अंत तक इस वीडियो में। लेकिन दोस्तों उससे पहले आप भी हमें नीचे कमेंट में बताइएगा कि अगर भारतीय महिला टीम और पाकिस्तान महिला टीम के बीच मुकाबला होता है तो कौन सी टीम जीतेगी, भारत की टीम या फिर पाकिस्तान की टीम। तो चलिए अब आपका ज्यादा समय ना लेते हुए बात करते हैं इस पूरी खबर के बारे में। दोस्तों जैसे कि आप सभी जानते ही हैं कि भारतीय महिला टीम अभी हाल ही में न्यूजीलैंड के खिलाफ एक मैच की टी ट्वेंटी और पांच मैच की वनडे सीरीज खेलकर पीछे हटी है और वहीं अभी भारतीय महिला टीम को सभी मुकाबलों में इस दौरान हार का सामना करना पड़ा। जी हाँ, न्यूजीलैंड पहुंची भारतीय महिला टीम बड़ी ही उम्मीदों के साथ न्यूजीलैंड पहुंची थी क्योंकि वर्ल्ड कप की तैयारी भारत को करनी थी, लेकिन यहां पर भारतीय महिला टीम का उतना अच्छा खास प्रदर्शन रहा नहीं न्यूजीलैंड टीम के खिलाफ। लेकिन इसी बीच हम आपको बता दें कि आईसीसी विश्व कप 2022 का आयोजन अब हो चुका है और ऐसे में अब भारतीय महिला टीम और पाकिस्तान महिला टीम आप सभी को आमने सामने भिड़ती हुई दिखाई देने वाली है। दरअसल आईसीसी ने साल 2022 के वर्ल्ड कप का पूरा शेड्यूल जारी कर दिया है और अब ये पता चल चुका है कि आखिरकार भारतीय महिला टीम और पाकिस्तान महिला टीम के खिलाफ कौन-कौन सी टीमें खेलेंगी और साथ में क्या भारतीय प्लेइंग इलेवन टीम आप सभी को नजर आएगी। जी हां, हम आपको बताएं कि भारतीय टीम ने पाकिस्तान के खिलाफ अब तक कुल मिलाकर 10 मुकाबले खेले हैं और 10 में से 10 मुकाबलों में भारतीय टीम की ही इस दौरान जीत हुई है। जहां ओडीआई सीरीज की बात की जाए तो भले ही न्यूजीलैंड टीम के आगे भारतीय महिला टीम कमजोर नजर आई, लेकिन हम आपको बता दें कि न्यूजीलैंड के खिलाफ भारतीय महिला टीम अपने उन खिलाड़ियों के साथ नहीं खेली थी जिनके साथ उन्हें खेलना था। दरअसल कुछ खिलाड़ी इस महामारी से संक्रमित हो गए थे और कुछ खिलाड़ी इस दौरान दौरे पर चोटिल हो गए थे और जिसके चलते भारतीय महिला टीम काफी लिमिटेड प्लेयर्स के साथ मैदान पर उतरी थी। लेकिन अब सभी खिलाड़ियों ने वर्ल्ड कप से पहले वापसी कर लिया और shafali वर्मा, smriti मांधना, mithali raj, हरमनप्रीत कौर जैसे खतरनाक खिलाड़ी अब टीम में शामिल हो गए हैं। और वहीं अब भारत और पाकिस्तान के बीच जो मुकाबला होगा उसमें भारतीय महिला टीम पाकिस्तान की टीम को खुली चुनौती देती हुई नजर आने वाली है। तो वहीं हम आपको बताएं कि भारतीय महिला टीम और पाकिस्तान महिला टीम के बीच में ये रोमांचक मुकाबला बे ओवल में खेला जाएगा, जो कि आप सभी को लाइव 6 मार्च सुबह साढ़े छह बजे से आता हुआ दिखाई देगा। तो वहीं भारतीय महिला टीम और पाकिस्तान महिला टीम दोनों ही टीमों का ये पहला ही मुकाबला होगा और पॉइंट्स टेबल पर भी ध्यान रखते हुए इन दोनों ही टीमों को बेहतरीन प्रदर्शन करना होगा और भारत को अगर इस मैच को जीतना है तो एक बड़े लक्ष्य से इस मुकाबले में जीत हासिल करनी होगी। तो वहीं अगर हम बात करें भारतीय महिला टीम के बारे में तो दोस्तों जो भारत की महिला टीम होगी उसमें mithali raj कप्तानी करती हुई नजर आएंगी। तो वहीं सेबनेनी मेघना टीम का हिस्सा होंगी, shafali वर्मा को भी टीम में शामिल किया जाएगा, smriti मांधना होंगी टीम में, यस्तिका भाटिया, हरमनप्रीत कौर, sneh rana, ऋचा घोष।
तानिया भाटिया, एकता बिष्ट, झूलन गोस्वामी, मेघना सिंह, पूजा वस्त्रकार, पूनम यादव, राजेश्वरी गायकवाड़, रेणुका सिंह और सिमरन बहादुर। तो वहीं हम आपको बता दें कि भारतीय महिला टीम में हर किसी की निगाहें टीम की गेंदबाजों पर जरूर रहेगी, क्योंकि यहाँ पर न्यूजीलैंड के मैदानों पर गेंदबाजों का प्रदर्शन काफी ज्यादा शानदार रहा है और इस बार देखना होगा कि गेंदबाजी किस तरह की रहती है। तो वहीं बात करें अगर पाकिस्तान महिला टीम के बारे में, तो जो पाकिस्तान महिला टीम की तरफ से आप सभी को खिलाड़ी खेलती हुई नजर आएंगी उसमें शामिल होंगी इराम जावेद, जैसा कि आप यहाँ पर देख भी सकते हो, जावीरिया खान, नाहिदा खान, सिदरा अमीन, आलिया रियाज, बिस्मा मारूफ, निदा दार, ओमाइमा सोहेल, मुनीबा अली, नाजिया अलवी, सिदरा नवाज, ऐमन अनवर, अनम अमीन, दाइना बाइग और फातिमा साना, गुलाम फातिमा, नसरा संधू, तुबा हसन। तो ऐसे में दोस्तों ये होगी भारतीय और पाकिस्तान महिला टीम। बाकी अब आपकी क्या राय है भारतीय महिला टीम और पाकिस्तान महिला टीम के बारे में, और आपको क्या लगता है कि इनका मुकाबला होगा तो कौन सी टीम जीतेगी? आप अपनी कीमती राय और विचार हमें नीचे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके जरूर बताइएगा। तो वहीं दोस्तों इस खबर में आगे हम आपको cricket जगत की तमाम बड़ी खबरें जो निकल कर आ रही है उनके बारे में बताएंगे। जैसे कि जो दूसरी बड़ी खबर के बारे में हम बात करेंगे वो ये होगी कि भारतीय महिला टीम को बीसीसीआई की तरफ से मिला बड़ा तोहफा। अचानक से बीसीसीआई ने किया ऐसा बड़ा ऐलान कि जानने के बाद पूरा भारत देश उठा खुश। तो दोस्तों इस खबर के बारे में भी जानेंगे। और वहीं जो तीसरी बड़ी खबर के बारे में हम बात करेंगे वो ये होगी कि भारतीय महिला टीम अगर पाकिस्तान के खिलाफ जीती मैच तो ये खिलाड़ी करेगा कुछ ऐसा कि कर दिया बड़ा ऐलान, जानने के बाद आप भी रह जाओगे हैरान। तो दोस्तों इस मजेदार खबर को भी जानने के लिए अंत तक बने रहिएगा इस वीडियो में। और भी जो मैच से जुड़ी जो काफी कुछ बड़ी बड़ी खबरें निकल कर आ रही है उनके बारे में बताएंगे, लेकिन उससे पहले आप भी अगर हमारे चैनल RS news पर पहली बार आए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल की घंटी को भी जरूर दबाइएगा, जिससे कि आपको cricket से जुड़ी तमाम जानकारियां और अपडेट सबसे पहले देखने के लिए मिलती रहे। तो चलिए अब आपका ज्यादा समय ना लेते हुए बची हुई बाकी खबरों के बारे में बात करते हैं।
तो चलिए अब आगे बढ़ते हैं, हम बात करते हैं अगली खबर के बारे में। जो अगली बड़ी खबर निकल कर आ रही है वो ये है।
दोस्तों जैसे कि आप सभी को पता है कि Rohit sharma बतौर टेस्ट कप्तान नई शुरुआत करने के लिए तैयार। तो वहीं भारत और श्रीलंका के बीच सीरीज अब शुरू होने जा रही है और इससे पहले भारत ने टी ट्वेंटी सीरीज में तीन शून्य से क्लीन स्वीप किया है। और हालांकि सीरीज के लिए सीनियर बल्लेबाजों चेतेश्वर पुजारा और अजिंक्य रहाणे को मौका नहीं मिला है, उनकी जगह पर शुभमन गिल और हनुमा विहारी को इस बार टीम में शामिल किया गया है। तो वहीं दोस्तों हम आपको बता दें कि पहला टेस्ट मैच मोहाली में होना है और यह विराट कोहली का सौवां टेस्ट मैच भी है। इससे पहले श्रीलंका के खिलाफ टी ट्वेंटी सीरीज के लिए कोहली को आराम दिया गया था, तो वहीं शुभमन गिल खेलने के लिए तैयार हैं और कोच राहुल द्रविड़ उन्हें मध्यम क्रम में उतारना पसंद करेंगे। शुभमन गिल के लिए तीसरा नंबर सबसे ज्यादा बेस्ट रहेगा। हालांकि दोस्तों हम आपको बता दें कि भारत और श्रीलंका के बीच में ये टेस्ट सीरीज काफी ज्यादा रोमांचक हम सभी को होती हुई दिखाई देगी, क्योंकि यहाँ पर दो बेहतरीन टीमें टेस्ट cricket की इस बार आमने सामने होंगी, जहां एक तरफ श्रीलंका की टीम ने अभी तक England और ऑस्ट्रेलिया जैसी टीमों को भी टेस्ट cricket में चुनौती दिया और उनको सीरीजों में भी हरा।
हराकर अभी यहाँ पर भारत आई है। तो वहीं दूसरी तरफ भारतीय टीम टेस्ट सीरीज को जीतना बखूबी जानती है। तो ऐसे में यहाँ पर ये दोनों ही टीमों के बीच में एक बेहतरीन मैच देखने के लिए मिलेगा। हालांकि हम आपको बता दें कि पहला टेस्ट मुकाबले का पहला दिन चार मार्च को शुरू होता हुआ आप सभी को दिखाई देगा सुबह साढ़े नौ बजे से। इस मैच की देखनी है तो आप सभी को ऑनलाइन स्ट्रीमिंग इस मैच की डिज्नी प्लस हॉटस्टार ऐप पर दिखाई जाएगी। अब अगर हम बात करें भारतीय टीम के बारे में, जो भारत की प्लेइंग इलेवन टीम आप सभी को मैदान पर नजर आ सकती है वो कुछ इस प्रकार से होगी, जहां पर पहले नंबर पर जो नाम निकल कर आता है वो तो Rohit sharma का ही है।
तो चलिए अब आगे बढ़ते हैं, हम बात करते हैं अगली खबर के बारे में। जो अगली बड़ी खबर निकल कर आ रही है वो ये है।
तो वहीं smriti मांधना भी पीछे नहीं रही, जहां पर आज की इस मैच में smriti मांधना ने अट्ठासी गेंदों में सत्तासी रनों की पारी खेली और अपनी इस पारी में उन्होंने चार चौके और दो छक्के लगाए। तो वहीं दोस्तों shafali वर्मा के आउट होने के बाद मैदान पर उतरी यस्तिका भाटिया, जहां पर यस्तिका भाटिया ने सड़सठ गेंदों में पैंतालीस रनों की पारी खेली और फिर अंत में आकर mithali raj ने इस मैच को भारतीय टीम की झोली में डाला। तो ऐसे में दोस्तों यहाँ पर भारतीय टीम के खिलाड़ियों ने आज के इस मैच में काफी जबरदस्त प्रदर्शन किया और पाकिस्तान के खिलाफ इस वार्म अप मुकाबले को अपने नाम किया। बाकी अब आपकी क्या राय है पाकिस्तान के खिलाफ इस मुकाबले को जीतने के बाद, और आप भारतीय महिला टीम को दस में से कितना अंक देना चाहोगे आज के इस बेहतरीन प्रदर्शन को देखते हुए? आप अपनी कीमती राय और विचार हमें नीचे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके जरूर बताइएगा।
तो चलिए अब आगे बढ़ते हैं, हम बात करते हैं अगली खबर के बारे में। जो अगली बड़ी खबर निकल कर आ रही है वो ये है।
तो बीसीसीआई इस सीरीज के लिए राजी हो सकता है, जो कि आप सभी को अगस्त के महीने में खेली जाती हुई दिखाई दे सकती है। जी हाँ दोस्तों, ये तीन मैचों की टी ट्वेंटी सीरीज यूएई में करवाई जाएगी, अगर दोनों ही cricket बोर्ड इससे सहमत होते हैं तो।
हमें उम्मीद है कि आपको दिखाई गई जानकारी पसंद आई होगी। वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक करना, साथ में चैनल को सब्सक्राइब करना, जिससे कि जो आगे की अपडेट होंगी वो आप सभी को सबसे पहले चैनल पर देखने के लिए मिलती रहे। तो मिलेंगे अगली एक और ऐसी जानकारी में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।